हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है विकास और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप MS Paint में अपनी फोटो के नीचे या किसी भी फोटो के नीचे डेट और नाम कैसे लिख सकते हैं क्या तरीका है यहाँ पे आपको कुछ बाते ध्यान रखनी हैं स एकडम किलियर दिखने चाहिए और तीसरा आपका जो फोटो है वो एकडम सही क्वालिटी में सेव हो जाना चाहिए और जितना केवी आपको चाहिए उस केवी में सेव हो जाना चाहिए अब तीनों चीज यहाँ पर हम फॉलो करेंगे तो सबसे पहले हम MS Paint ओपन करते हैं अ आप एक चीज भी लिख सकते हैं और दोनों चीज भी लिख सकते हैं तो यहाँ पर फोटो लाने का एक सिम्पल तरीका है तो MS Paint ओपन करें इसको छोटा करें और फोटो को ऐसे उठा कर यहाँ पर ले आईए और छोड़ दीजिए सिम्पल आपका फोटो यहाँ पर आजाएगा अगर आप चाहें इसे क्रॉट कर सकते हैं तो क्रॉट करने के लिए आपको इसे सिलेक्ट करना है सबसे पहले उतना सिलेक्ट कर लीजी जितना आपको चाहिए आपको और क्रॉट बाले अप्शन पर क्लिक कर दीजिए और लिखना चाहते होंगे तो इसके लिए आपको कहीं बाहर क्लिक करना है अगर आपने फोट्अ एरोदेखने को मिलेंगे यानि दो मूव वाले एरोडेख जाएंगे घैसे आपको आपको माउस से होल्ड कर के यानि दवाय रखना है और इसे नीचे खेचना है उतना नीचे खेच यह जितना आपको चाहिए मुझे इतना चाहिए तो मैं इतना खेच लेता हूँ तो यह हो चुका है आप देख सकते हैं और नीचे कर सकते हैं हम इसे और नीचे कर देते हैं यहाँ पर अब हमें लिखेंगे अपना नाम और डेट फिर आपको यहाँ पर करना है एक option यूज जिसका नाम होगा A, A for Apple इस पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद आप फोटो पर आईए और यहाँ पर आई बना वो दिखाई दे जाएगा आप वहाँ पर क्लिक करें जहाँ पर आप इसे जहाँ पर आप नाम लिखना चाते हैं या डेट लिखना चाते हैं तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर एक डबास आ जाएगा सबसे पहले यहाँ पर नमबर सिलेक करें जैसे की 36, 28, 26 select कर लीजिए पहले इसको जरूरी है यह तो मैं अब 48 करता हूँ अब मैं आप लिखता हूँ अपना नाम तो मैं छोटा कर लेता हूँ इसको अपना नाम लिखता हूँ सबसे पहले विकास वर्मा कर दिया है हमने और नीचे लिखना है हमको डेट तो एंटर करते हैं हम लिखत अब यहांपर शायद आपको दिक्कत देखने को मिली आपका जो word है वो छोटा होगा तो आपको इसे सिलेक्ट करना है ऐसे करके और यहाँ पर आपको number बढ़ा देने हैं मैं 72 करके देखता हूं तो आप आप देख सकते हैं 72 हो गया है अब यहाँ आपको जो font है इसे पे क्लिक करता हूं तो आप देख सकते हैं आपको बहुत सारे फॉंट यहां पर मिल जाएंगे जैसे कि दुबाई मीडियम मैं यह वाला यूज करता हूं इसे भी कर सकता हूं मैं तो यह हो चुका है अब यहां पर आपको इसे सेट कर लेना है select करने के बाद यहाँ पे आप इसका color change कर सकते हैं जैसे कि yellow या ये color या black color इसे ध्यान रखिएगा इससे उठा के आप इसे छोटा बड़ा कर सकते हैं और ये एक बात आपको ध्यान रख नहीं है अगर ऐसे आता है यानि कि पीछे की जो पट्टी आ रही है या white आ रही है बस ध्यान नखिएगा आपको बीच ओब बीच लिखना इसको अब इसे save कैसे करना है अपने मन चाहिए mb में तो इसके लिए आपको यहाँ पर दिखाए देगा size नीचे की तरफ तो अभी ये 207 kb का है मुझे चाहिए करीबन 60 kb का यानि 60 तो यहाँ पर आपको मिलेगा resize resize री-size पर किलिक करें यहाँ पर मिलेगा percentage यहाँ पर अगर आप ज़्यादा कम करना चाहते हैं तो यहाँ पर ज्यादा कम करीए यह आपको क्लिक होना चाहिए तो मैं हम हरतेता हूं करीबन 60 करके दिखते हैं करते हैं तो यहाँ पर इसका जो साइज है वो कम होने लग जाएगा तो यहाँ पर आपको इसे सेव करना है तो फाइल पर किलिक करें save as पर click करें desktop पर click करें इसे नए नाम से save कर लीजिए jpg में तो मैं इसे कर लेता हूँ शारुक खान save करता हूँ तो 99 kb की दिखा रहा है मैं इसे और छोटा कर लेता हूँ जैसे की resize पर click करता हूँ और इसे हमाँ करता हूँ करीबन 30 और ok करता हूँ और c और control as press करता हूँ तो यह 17 kb रह गया है तो ऐसे आप इसको इस्तिमाल कर सकते हैं और हमारा जो फोटो है वो यहाँ पर आ चुका है मैं इसे चेक कर आ लेता हूँ तो मैं right click करता हूँ properties पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं 17 kb हो गया है तो ऐसे आप इसको इस्तिमाल करें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें